हेलो एप्रिबरी op 80 देखिए सेल डिवीजन में आप लोगों का बहुत-बहुत haver तो सेहल डिवीज़न क्या होता हैं एक सेल डिवाइड होकर दू बना देखल तो इसे को सेल कहा जाता सिधीसी छीदी में किया दिया एक कोशिका से दो कोशिका का बनना सेल डिविजन कहलाता है या कोशिका विभाजन कहलाता है या इसको कोशिका प्रजिनन भी कहते है तो किस प्रकार से होता है इसको आप पहली समझे यह कहानी क्या होगा क्या नहीं जिसको मैं बाद में बताऊँगा यह क्या है बच्छो ओवार के बद सुनते चले आप ज्यादा दिमाग ना लगाएं और ये क्या है इसपर्म सभी जानते हैं इसमें कोई confusion हुए ये आपस में फ्यूज होंगे फ्यूज होने की क्रिया को क्या कहते है फटलाइजेशन तो यहां लेकि दिया फटलाइजेशन इसके फल सरूप एक structure बनती है जो deployed होती है ये हैफ्लोइड होती है दोनों ये हैफ्लोइड होती है इन बर्ड़ों में कोई problem आई तो पूछना अधर बाज आप सुनते चले क्योंकि कि आप ये topic पढ़ चुके है ये जो structure बनी इसको क्या कहा गया जाइबॉड कहा गया ये आप और हम लोगों की प्रारम भी कबस्था है यानि कि ये मैं हूँ पेड़े तो ये मान के चले तो ये मैं हूँ तो इतना बड़ा मेरा सरीर जो बन गया वो कैसे बना वो है कैसे बना सबसे पहले इसमें cleavage phase होती है इस cleavage phase से इसमें division होता है इसमें division होता है जिससे एक से दो, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोला इस प्रकार से division होता रहता है तो ये phase कौन सी? cleavage cleavage phase में division, what division कौन सा हुआ ये अभी आप और हमनों चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि यहां reproduction वेशी के लिए नहीं पढ़ाय जा रहा है, embryo development नहीं पढ़ाय जा रहा है यहां आपको जो पढ़ाय जा रहा है, वह है इस प्रकार से एक 16 cell structure बन गई जिसको मौरूला कॉल किया गया ठीक है यह मौरूला इससे मुक्रूब से क्या हुआ इससे यह arrange हो गया यह blastula बन गया दो layer में arrange हुआ था ठीक है फिर इससे यह three layer यह लो एक्टोडर्म मीजोडर्म और एंडोडर्म यह तीन लेयर बनती है इन तीन लेयर से अपना development होता है इन तीन लेयर से मुक्रूब से अपना development होता है यह diplo blastic है और यह यह triple blastic phase बन गई यह blastula यह इस phase को क्या कहते है glass glass इससे पूरे सरीर के बिभिन अंगों का निर्माण होता एक्टोडर्म मीजोडर्म और एंडोडर्म से तो सरीर कैसा बन जाता है देख लीजिए यहां बता दूँ मैं यहां सभी बना देके इधर बताता हूं यह जैसे कोई बहुआ स्वर्ण यह जार होग बताता हूं बहुआ से बताता हूंAb arrive início यह जाओ क्या का लूका बताता हूं pop देख मैं Point बताता हूं 11 थोड़ा साथ छोटा कर दो इसको ठीक है चली ये आपने अपनी बॉड़ बना दी इससे ये बॉड़ी बने है इस एक्टुडर्म मेहड़़् अंडोडर्म और गेस्टला की फालसरोप यह मुख्रूब से बॉड़ी बनते हैं ग्लियर अब इस बाड़ी में मुक्रूब से मैं बता दू ये जो division पाजाता है cell division पाजाता है पूरी बाड़ी whole बाड़ी की cell से यानि अपना जो single cell structure से जो बाड़ी बनी हुए multi cellular थी वह है multi cellular body कर नमार हुआ ये बनाने का अधात पर ये था multi cellular body कर नमार हुआ इस multi cellular में मुक्रूब से यानि बहुत सारी cells थी, इन सभी cells में मुक्रूब से somatic cells थी, जिसमें mitosis division होता है. यहां जो हुआ था mitosis, अब आगिया चर्चा में mitosis division. कौन सा mitosis division? यानि इनकी जो cells थी वहे 2N थी यानि deployed थी. तो सभी सेल्स जो बनेंगी नेचर में वो डिप्लॉइट बनेंगी इस बज़े से इसको माइटोसिस या समसूत्री वाजन कहा गया जैसी सेल थी वैसी की वैसी क्रोमो संख्या वाली सेल का बनना क्या कहलाता है माइटोसिस कहलाता है तो वही समसूत्री सेल पूरी बोड़ी म सिर्फ दो भागों को छोड़ कर कौन-कौन से भाग थे यह टेस्टिस और यदि मेल है तो यह डाइग्राम मेल का इमेजनेट करेंगे तो और यदि फीमेल का इमेजनेट करते हैं इसमें जो डिवीजन पाए जाता है इसमें जो डिवीजन होगा वहें मुक्रूप से कौन सा होगा मियोसिस के फल्सरूप मियोसिस के फल्सरूप मुक्रूप से सेक्सल बनती हैं जो यह थी वह फीमेल के द्वारा बनेगी फीमेल ओबरी में और इस पर जो बनता हो है टेस्टीज में बनता है मेल में बनता है तो स्वभावी कहा कि माइटोसिस और मियोसिस डिवीजन के फलसूप क्रोमोसॉम हाप हो गए, रिडक्टिव हो गए, यानि कि कम हो गए, क्या हो गए, कम हो गए, इस वज़े से इसको अर्धसूत्री वाजन और इसके द्वारा पूरी बॉडी में सिर्फ इन पार्टों को छ नाम से डिवीजन की फलसूप सी दूर्फ इन जना की तो पूरी बॉडी में मायटोसिस डिवीजन हो था यह किया होगा, कैसे होता यह डिटेल में आगे आज़ civिस राठी, की तक पर था है कि division के फलतुरूप जब एक कोशिका से दो कोशिकाइं बने तो उसको मुख्रूप से क्या का जाता है cell division या cell reproduction के नाम से जाना जाता है पहरी बात तो यह हुई आपके दमाग में clear दूसरी बात यह division अपनी body में मुख्रूप से कितने प्रकार का होता है यह division अपनी body में कितने प्रकार का होता है तो तीन प्रकार का होता है नंबर एक लेवाइल division होता है कौन सा division होता है लेवाइल division होता है इस division में मुक्रूब से जो cells होती है वह cells जल्दी जल्दी तो वह सेल्स जल्दी जल्दी डिवाइड होती हैं कैसी होती है जल्दी जल्दी मुक्रूब से डिवाइड होती है क्या होई डिवाइड में तो कौन सी सेल्स अपनी बॉडी में ऐसी होती है जो मुक्रूब से जल्दी जल्दी डिवाइड होती है वो कौन से cells होती है तो देखें skin की cells होती है क्योंकि skin अपनी अपनी जमद्व होती है मतलब skin निकलती रहती है skin निकलती रहती है तो यहां skin पुन्हेबनने है तो बोच बनेगी कैसे जब division होगा तो इस बजs से मुख风 से लेवाले है सेल जल्दी जल्दी डिवाइड हो ती इस्किन में हैं हाँ दूसरा मुक्रूप से बता सकते इन ट्रेक्ट किया इन ट्रेक्ट बता सकती यानि गेस्ट्रिक इंटेस्ट्रेक्ट भूरा लिखना चाहते हैं तो आप यहां जी और berna लगाता डिवाइड होती रहती है तो पहले-नमबर का कौनसा हुआ लेवाइड we go होगा आप ध्यान बस यह रखिए सेल जल्दी डिवाइड होती हो और यह आपको एक जामपल ध्यान में रखना है ठीक है फिर दूसरा मुख्रूप से आता है कौन सा टाइप से होता है दूसरा होता है इस्टेवेल इसमें सामानित है डिवीजन नहीं पाए जाता सामानित है डिवीजन नहीं पाए जाता विश्य ध्यान की पेंट आउट में कर रहा हूँ आवश्यक्ता होने पर आवश्यक्ता होने पर सेल डिवाइड होती है इसका पहले इसकी सोड ले लिए आप लोग ले लिए इसकी सोड देखें तो इसमें मुख्रूप सामानित है डिवीजन नहीं होता है आवश्यक्ता होने पर आवश्यक्ता होने पर सेल डिवाइड होती है यह विश्य ध्यान आवशक्ता होने पर cell divide होती है यह ध्यान में रखना अब इस प्रकार की body में अपने कौन-कौन से organ है जिन में मुक्रूप से या tissue है जो आवशक्ता पढ़ने पर उनकी cell divide होती है तो सीधी सीधी ध्यान रख लिजी जो अपनी body में damage होते है बिसेली पदार्तों से या alcohol से तो liver है kidney है और pancreatic gland है तो कौन-कौन से एक्जामपल दे सकते हैं आप लिवर सेल्स केड़नी सेल्स जैसे नेफ्रों होती है और आपके pancreatic cell clear यह एक्जामपल दे सकते हैं फिर तीसे नंबर का जो टाइप साता है वह है मुक्रूप से है permanent कि दिखाई दे रहा है बच्छों पर्मानेंट में कुछे क्या बताया जाता है सुनिए कहानी पर्मानेंट की कभी भी डिवाइड ना हो कभी भी डिवाइड ना हो या अपनी बॉड़ी में ऐसी कौन सी cells होती है जो कभी डिवाइड नहीं होती है तो सीधी सीधे बोल दो neuron cells and muscle cells कौन कौन सी cells ऐसी है जो कभी डिवाइड नहीं होती है एक्जामपल में neurons, muscles, cells तो यह जो cells है अपनी बॉड़ी में मुख्रूप से कभी डिवाइड नहीं होती है तो इस प्रकार से बॉड़ी में तीन प्रकार का डिविजन होता है नंबर एक लेवाइड जो जिनकी कोशिका है मुख्रूप से विभाजन के आधार पर यह दिया ह जिनकी कुछ का बहुत जल्दी जल्दी डिवाइड होती है इसकिन है गेस्टिक इंटेस्टैनल ट्रेक्ट फुर्पॉप्रमिकली गेस्ट्रिक इंटेस्टैनल ट्रेक्ट और बॉन मेरो ठीक है स्टेवल में मतलब सामाने ते डिविजन नहीं पा जासता आवशक्ता यह प्रबीजन दोर टते हैं तो यह आप क्या बता सकते इसके एग्यामपर रता सकते तो सबसे पहले आप इसकी सिंसितिन कि औरे डिगार होता है ठीक है चली अब यह आप समझेट एक से एक से यह पहले यह बना फिर इस से यह बना और इस प्रकार से आप मोँ बन गए ठीक पहला इस्टार्टिंग अपनी यहां से तो यानि एक सेल से मटिसेलूरर बॉड़ी बन गए तो यह क्या है सैल डिवीजन है बच्चो यह क्या चीज़ है यह सेल डिवीजन है तो देखें अब बताया जाता है सेल डिवीजन के यानि की यो सेल बनी इससे कहने का ताथ पर यह हो गया कि यो ओल्ड सेल थी ओल्ड सेल थी उसी से एक नई सेल बनती है उसी से एक नई सेल बनती ऐसा रूडोल्फ विर्चो रूडोल्फ विर्चोड थे इनका कहना था कि ओमनी सेलूला इस सेलूला क्या मतलब हुआ यानि कि न्यू सेल्स न्यू सेल्स आर फॉर्मड वाई ओल्ड सेल्स न्यू सेल्स आर फॉर्म वाई ओल्ड सेल्स यानि नई सेल्स का निर्मार पुरानी सेल्स से ही मुक्रूप से होता है तो सबसे पेदी तो बात ये मुक्रूब से किस ने का था रूडोल बिर्चे ये scientist का नाप आसानी से आप ध्यान में रख लीए ये आपको वियाद करना है अब आता है अगला भाईडो cell call divide cell कोशिका क्यों divide होती ये क्यों बिवाजित होती है इसका क्या कारण है बिरुकुल सही बात है क्यों क्यों आपको पता है कि cell जो होती है उस cell के अंदर cytoplane पायाता है और Nucleus होता है, क्या तुब बता दू मैं, देखें, ये क्या है, सेल, सिर्फ मैं वही ओर्गन बता रहा हूँ, जो अपने को आवश्यक्ता है, सिर्फ मैं वही ओर्गन बता रहा हूँ, जो अपने को सेल डिवीजन होने में आवश रकता है वही बदलब क्यों होती है इस वजशे hotel देखे ये निपलियर्स ये chromatin net और ये नूकलियोlyas ठीक, और ये निव कलियर मेंब्रेन निव कलियर मेंब्रेन है ये ये निव कलियस यहां ना करो इसको चल यहीं कर लो कोई दिक्कत नहीं है यह तो अपने अपना बोर्ड है चाहिए किदर भी कुछ भी कर लो और यह क्या है साइटो प्लाइड ठीक है बच्चो देखें अपने को यह पता है कि सभी बोड़ी की वाइटल एक्टिविटी यानि जीवन से संबंदित जो क्रिया होती है वो सेल के अंदर साइटो प्लाइड में उपस्थित सेल और निल्स में होती है अपर तो यह जानना है कि साइटो प्राइम में मुक्रूप से सभी वाइटल एक्टिविटी या मेटाबॉलिक एक्टिविटी मुक्रूप से संपन होती है पहली बात तो यह सेल में तो इस साइटो प्राइम का निर्मान मुक्रूप से सतत होता रहता है साइटो प्लाइम का सिंटेजिस मुक्रूब से कर अगया होता है कि शेल ऐले का सेप अड़ वॉल्यूम इंक्रीज होता है सेल का सेप ऐल MER मुलाियूम इंक्रीज हुआ क्या हुआ सेप इंड वॉलूम इंक्रीज हुआ है कि साइज में सेल बड़ी होती है साइज में सेल कैसे बड़ी होती है किसके फर्रूब जब साइटो प्लाइम का सिंथेसिस होता किभ़ाए साइटो का अंता है उस दोरान सेल का vibe बड़ता है और अपनीडं चीदि करेदכשיו का साइट बढ बढ़ दो जब ये मुख्रूब से साइटो बढ़ रहा है तो उस दौरान क्या होता है कि मैं अलग से बढ़ाई जहाए जो तुटցप नियुक्त कस जो आकार है प्लाज्मा मेंब्रेन का मुख्रूप से सर्फिस एरिया जिस बोला जाए यह प्लाज्मा मेंब्रेन है प्लाज्मा मेंब्रेन का कि सर्फिस एरिया नहीं बढ़ता इसका निर्मार सतत हो रहा है एक सीमा तक तुम खुषी फैलती जाती लिए एक सीमा के बाद मुखुरूपसी इसका सफिस एरिया बढ़ना बंद हो जाता है फूर एक जम्पल वैलून लिजिए उसमें हवा बढ़ते जाएए फैलता हवाबरो स्टेजिन के स्टेश कि एक से दो कोषिका से निर्मार हो रहा है कि एग को सिप्याले से से यह बताएं लेकिन मुक्रुब से वाल्यम vaul Sounds को 2 का बढलता चला जाता है और सिंथेसिस होताया रहा है तो उस इस्थिती में है pleasure-man मेंड़ी एंधार उतना नहीं बढलता उतना नहीं बढ़ता है जिसके स्पाड़ी जिवाइड वसके है पहनी चीज़ दूसरी चीज़ बताया जाता है कि अभी बताया था कि साइटो प्राज्म में वाइटल एक्टिविटीज होती है जिनको मुझが कचा यह जो बता यहानी कि साइटो प्राज्म में यूज के पास रहे है यह इस कैसके कि इस नियुक्लियस के पास और इस साइटोप्लान के बीच में कुछ ना कुछ संबंध है भई आप मेरा नियंतल कर रहे हैं यह थोड़ी सड़क पर चलने वाला कोई नियंतल कर जाएगा भई मेरे माबाप मेरा नियंतल करेंगे तो यानि की कंट्रोल पावर उनके हाथ में तो सवाविक के इस सेल के अंदर जो नियंतल कर पाएगा तो इनके बीच में कोई ना कोई रिलेशन सिप है कोई ना कोई संबंध पाये जा रहा है तो मुक्रूप से यहां इस संबंध को मुक्रूप से जो पाये जाता है इनके बीच में उसको क्या का जाता है नियुक्लिय प्लाजमिक इंडेक्स कहती है किसके भी स्थम साइक्यों और नियॉकलियस जाने वाले समंद्ध को निऊक्लियस और प्लाजम इंडेक्स कहें जा रहा इसको दो एक और गलाढ़ा झाल्व हूं गाffJ yoga M जाहता है लेकिन जैसे यह सबबंद इस few तो सब्सक्राइब कंजोर होने लगती है कई हैं साइटो प्राजम का निर्मार हो रहा है साइटो प्राजम का मुक्रूप से क्या हो रहा है निर्मार हो रहा है जिसके फल्सों मुक्रूप से सेल का सेप इनक्रीज हो रहा है ये देखी पहली में वता चुकों सेल का सेप इनक्रीज हो रहा है लेकिन उसकी तुलना में मुक्रूप से ये जो नुकलियस होता है नुकलियस का सेप इनक्रीज हो रहा है लेकिन उसकी तुलना में नुकलियस का सेप इनक्रीज नहीं होता है तो इनके बीच में जो connection पाया जा रहा है नूकलियस की नियंतल सक्ती खत्म हुई जब नियंतल सक्ती मुक्रूब से समाप्त होती या कम होती तो वैसे ही मुक्रूब से क्या होता है कि सीधे सीधे कह दिया जाता है कि ये cell divide होने लगी तो ये आपका answer है why do cell divide cell क्यों विवाजित होती है सबसे पहला तो ये जान लीजिए इसका ले लीजिए skin sort ले लिया चलिए यानि कि दो रीजिन आपके बता दी ठीक है अब आता है आपका main चर्चा पर अपको सामिल होने आती है अब आए आपकी main चर्चा यानि cell cycle भाई cell cycle क्या होती है series of events during cell divide series of cell cycle series of events during cell division लिख दो या cell divide लिख दो यही बात है चलो कोई दिक्काश नहीं है ठीक है तो cell division के दोरान मुक्रूब से जो एक इवेंस पाई जाते हैं उसी को मुक्रूब से क्या का जाता तो इसके लिए मुक्रूब से कौन-कौन से इवेंस होती है तो उन इवेंस पर सबसे पहले चर्चा आपको हम लोग करेंगे देखी दो टाइपस की इवेंस होती है यह देखी जी सबसे पहला जो इवेंस है जिसको इंटर फेज कहा जाता है इंटर फेज कहा जाता है यानि बीच की अवस्ता या इसको परप्रेशन फेज आप कोश्चंश कर सकते हैं इसके नाम ये क्यों दिये गए हैं या इसको तैयारी वाली अवस्था कहा जाता है बिलकुल यही नाम है इसके कोई सबस्या नहीं है इसके जो है यह वाला जो है एक्च्वल फेज है यह कौन सी फेज है बच्चो एक्च्वल फेज है या इसको एम फेज कहा जाता है एम का यहां मतलब मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें बास्तित तोर पर इसमें ही डिवीजन होता है इसमें डिवीजन नहीं होता है पहरी चीज़ आप यह ध्यान लग ले हुमन बॉडी में जो सेल्स पाजाती है हुआ है 24 आवर का टाइमिंग लगता है कितना टाइमिंग लगता है 24 आवर का टाइमिंग लगता है आपके NCIT में दिया हुआ 24 आवर का टाइमिंग लगता है ऐसे ही इस्ट सेल्स जो होती है कौन जी सेल्स होती है इस्ट सेल्स जो होती है पहली बात तो यह नोट कर दीजी, तो यह जो तो फेज बताएं M फेज, M फेज का एक M का मतलब यहाँ है, माइटोसिस डिवीजन, और दूसरी M का मतलब है, म्योसिस डिवीजन, यानि कि आपके पास दो परकार के डिवीजन आ गए, एक माइटोसिस यह समसूत्रिवायन कहल कोशी का बिभाजित होकर क्रोमोसाम की संक्या में, पेजन्स जैसे ही बहुती है, यानि कि सेल से बन रही है, नई सेल का निमार जिस और प्रानी सेल को पेजन कहते हैं, नई सेल को डोंटर सेल कहा जाता है, यह ध्यान में आता कि ठीक है, तो दो प्रकार का डिवीजन हो गय कि इधिर्ट से हैपर सेल्स का प्रॉमिशन होता है यह अंगा दो मतलब पर ना आपको पहलिए वाद अब देशाव कि मतलब बता रहा हूं जैसे कि यह इस नए जो टाइम सब्लéntर मोर्मिभ्य रखता है और यह इसमें मुक्रूब से जो टाइमिंग लगती है वह वाउस लगा यानि कि यह कहा कहा के दिया जाए नव्य परसेंट टाइमिंग मुक्रूब से इसमें इसमें इसका क्या तात पर हुआ भई इसका क्या तात्पर हुआ कि मुकरूब से आप नौता खाने जाते हैं जाते हैं नौता खाने भई आज़ी घर में बैठे हुए के चलो कार देखा अड़र्स देखा के चल देते हैं के सब की सब चलो पमफ्रेल अब वहां गेड़ पहे पहुंच ए कौन-कौन-कौन आप अपने आपको समारते हैं बहुत अच्छे कपड़े पहनते हैं यह बहुत बढ़ी महला लिपिष्टिक लगा लोगों के बिलकुल तयार होके चल देते हैं तो स्वभावे के यानि आप तैयार हुए आगई बात तैयार तो वही ची लिखा है प्रप्रेशन फेड यानि तैयारी वाली अवस्था प्रप्रेशन फेड यानि तैयारी वाली अवस्था मुक्रूप से यह इस वही से कहराती है और तैयार होने में बहुत अधिक समय लगता है फिर तो गारी बेटे वहां खाए जितना खाने और जाने में समय लगता है उसमें से जादा तैयारी वाल जो लगता है वो इस phase में मुक्रूप से लगता है, ये आपको होना चाहिए, M phase फिर तो क्या कोश्ची का विवाजन होनी है? वास्तिरक जो division होता है, वो इस phase में मुक्रूप से होता है, आप देखें यह जो इंटर फेज फेज होती है यह इंटर फेज मुक्रूब से इसको भी तीन भागों में डिवाइड किया गया है जीवन फेज एस फेज और जीटू फेज यह जी का मतलब है ग्रोथ फेज यानि प्रथम ब्रद्धी अबस्ता यानि कि उस सेल्स में जब डि है अंगाओं का भी तो डवाल होना पड़ेगा तो सेल के अंदर जो भी सेल्स और निल्स पाइए वह सबसे पहरी डिवाइड होते हैं या जो भी मॉलीकूल्स पाइए वह मुक्रूब से डबल होते हैं यह विसे इस तोर पर ध्यान में रखना तो वह कहलाती ही प्रथम ब् जाते तो 46 के डवल मुखना हो जाते हैं क्वेझे नांदा ठी टू में कुझेड लेकिन । यहां 92 निटी निमीं कaż बॉइसन के बाद होगा वह ऋ है DNA भाग मुक्रूब से डवल होता है क्या होता है DNA भाग मुक्रूब से डवल होता है तो उसको कह दिया सिंतेसिस अभी मैं डाइगराम बना के बताऊँ अभी तो मैं यहां बता रहा है G2 जिसमें भी मुक्रूब से कुछ और इस परकार से आपको दूफेज पढ़नी इंटरफेज और एक्शुल डिवीजन जो होता है एक्शुल फेज की जगे है यहां आप और हम लोग एक्शुल डिवीजन डिवीजन लिखूं तो ज़्यादा अच्छा लगेगा एक्शुल फेज से माद़ डिवीजन देखे अब इसको आप पहले इस तीन सो डिवीजन जो फिर उसके बाद आप और हम लोग चर्चा करेंगे डाइग्राम के माददे हैं तो सेल साइकल में एस सीरीज ऑफ इवेंस डिवीजन तो ये इवेंस आपके सेल डिवीजन के दौरान मुक्रूप से चलेंगे ठीक है अब कौन कौन से कैसे कैसे चलते हैं उनमें क्या क्या होता है उसको आप और हम लोग डाइग्राम के द्वारा बता रहे हैं देखें ठीक सबसे पहले मतलब ये भई साइकल चलनी है क्या चलनी है साइकल चलनी है कि ये अब आपको ये ध्यान का यहां से यहां तक का जो है ये और ये ये एम फेज है ये आपका जीवन फेज है और ये आपका S फेज है और ये आपका G2 फेज है क्या फेज है G2 फेज है कि ये पहली बात तो आप ये अच्छी तरह से ध्यान में रख लेगे ठीक है तो ये कैसे मुक्रूब से बताए जाता है या कैसे लेकिन इसमें जो है अभी मैंने क्या बता है कि timing आधिक लगती है इस वारी फेज में जीवन एस और जीटू में timing अधिक लगती है total cell cycle का total cell cycle में 24 hour का timing लग रही है कितना लग रही है 24 hour की timing लग रही है यानि कि यह कहा जा है 40 to 50% जो टाइम है वह है जीवन कबर करती है जीवन में टोटल सेल साइकल का 40 से 50 प्रतिशत टाइमिंग इस्पेंट होता है के लिए पहरी बात तो यह ध्यान नक लिए दूसरी मुक्रूब से बता जाता है इसमें जो होता है वह है 30 to 40% टाइम इस्पेंट होता है फिर हाता है जीटू फेज़ में मुक्रूब से बता जाता है के 10 to 50% टाइमिंग Спेंट होती इस प्रकार से बता जाता कि से लिए मुक्रूब से अधिक समय सेल साइकलária का जीवन में होता उस से कम S में और उस से यह कम शुर्ट से जी के मैं होता है कि यह करने इतर पारं से इन दौना के बीच कि यह के लिए je तो यह मुक्रूब से आपकी, अब इसमें एक-एक आपको पढ़ना है, G1 पढ़ना है, फिर S पढ़ना है, फिर G2 पढ़ना है, क्या पढ़ना है, G2 पढ़ना है, इस प्रकार से करना है, तो सबसे पहले आप और उन्हों G1 पर चर्चा करते हो, ठीक है, तो जीवन में क्या-क्या कार होंगे यह आप अच्छे डंग से सुन दीजिए तो सबसे पहले प्रोटीन सिंथेसिस का कार मुख्रूप से कहा होता है जीवन में होता है प्रोटीन सिंथेसिस का कार कहा होता है जीवन में होता है पहली बाद दूसरा मुख्रूप से बता जाता है Most of cell Organils Replicate यानि अधिकांस जो cells के Organils होते हैं जैसे Mitochondria, Chloroplast को हटा दो Centrosum को हटा दो इसके अलाबा लगभग मुख्रूप से इसमें replicate होते हैं यानि डबल हो जाते हैं कैसे replicate होकर मुख्रूप से कैसे हो जाते डबल हो जाते हैं तो यह आपको ध्यान में रखना है पहली चीज़ तो यह तीसा पता जाता है जब यह मुख्रूप से replicate होंगे संख्या में बढ़ेंगे तो मुक्रूब से क्या होगा cell size increase होगा बच्छो cell size क्या होगा increase होगा तो इस प्रकार से मुक्रूब से जीवन में ये ये condition होती है ठीक है इस के इस इसोड़ ले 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 लेखते चले ज्यान से चलिए कोई बात नहीं मैं पहले पूरा दा दो फिर आपको मुक्रूब से मैं बता जूँगा ठीक है ना तो अब आती है दूसरी फेज S-Phेज कौन सी फेज S-Phेज होती है तो S-Phेज में मुक्रूब से आपको ये ध्यान एकना S-Phेज के नाम से जाना जाता है S-Phेज में जो DNA होता हुआ होता है s में मुखरूब से dna कैसा हो जाता है कैसा हो जाता है वह दूर्प लिगेशन हो जाता है क्या हुआ इन ग्टीन के से क्या होता है रेप्ली के सारो था पहरी चीज रूसरी चीज सेंट्रोसॉम रेप्लिकेट होता यानि रेप्लिकेट होता यानि रेप्लिकेशन एक ही बात होता बच्चो यहां सोचा कभी आप रेप्लिकेशन कह देते रेप्लिकेशन कह देते सर कभी रेप्लिकेट कह देते तो आप सोच रहे हो कि हैं सरफ पता भी न इसमझ पतार नहीं हो जो गए है कि एक ही चीछ 22 न सिर्फिके इक यह कि तो अब इसमें आप यह आप यह का बढ़ गया हैं माउंट डि इने आई का बढ़ गया ना इमाट डिश्य बड़ा बिससे ध्यान लखना है कि यहां किस प्रकार से होता है बोग चीज में आपको बता दू कि बाद मैं बता हूं पहले सुन लीजिए कि कि इसकी ले लेजिए चलिए लेखे डी ने रेप्लीकेसन हो रहा है तो पहले आप यह देख ली कि डी एने कौन सा है लेखे कि यह इसका रेप्लीकेशन होगा तो देखें कैसे बनेगा कि यह क्या सेंट्रों मियर है सभी को यह तो जानकारी होगी कि इस प्रकार से यह कि आपने देखा यह क्या है कि एक क्रॉमोसॉम्स यह है जब सिंथेसिस होगा तो इस डी एने का रेप्लीकेशन होता है तो रेप्लीकेशन के फल्सुरूप एक से दो बनते तो एक सिस्टर क्रॉमेटिड इसको आप क्रॉमेटिड बोलें क्रॉमेटिड यह दूसरा क्रॉमेटिड क्रॉमेटिड है इन दोनों को मिलाकर सिस्टर क्रॉमेटिड कहा जाता इन दोनों को अभी आप डबल क्रॉमोसॉम्स क्यों नहीं कह रहें तो क्योंकि इनका जो सेंट्रो मियर है वह है एक है जिससे जानक है सेंट्रो मियर जो है एक है जब तक सेंट्रो मियर एक रहता है त क्रॉमोसॉम्स जो थे वो 2N बराबर 2N ही हैं 46 क्रॉमोसॉम्स मानकर आप और हमनों डिवियन कर रहे हैं यह डिस्टिस आपनों ध्यान में रख लेना लेकिन डिये ने एमाउंट डबल हो गया डियने एमाउंट कैसा हो गया बच्चो डबल हो गया डियने यानि के डियने कंटेंट यह देखिए दूसरी बास आपने लिख दीजिए डियने चांचेंट हो गया तो पहले डियनें कंटेंट कितना सफी कितना है तो यह आपकि गया के Yes आफ्टर इंटर्फेज मुक्रूप से हो जाता है तो यह मुक्रूप से आपकी कौन सी जीवन फेज दूसरी फेज कौन सी एस परकार से सेंट्रोस्वम कि सुन लीजिए किस प्रकार से रेप्लिकेट होता है डबल होता है देखिए यह कोई सेंट्रोस्वम है यह पाय जा रहा है यह सेंट्रियोल है स्लेंडर लाइक स्ट्रेक्चर सेंट्रियोल है यह आपने पढ़ा होगा सेंट्रियोल अब यह भी मुक्रूप से डिवाइड होकर दो हो जाते हैं यह सेंट्रोर अलग-अलग हो जाते और पोल पर पहुंच जाते हैं तो यह बाद की बात है चलो अपने तो डबल कंटेंड किया तो यानि कि विससे ध्यान देना है centrosome centrosome S phase में double होता है इसको आप note out का लीजिए लिख लीजिए centrosome S phase में double होता है पहली चीज यह अब आता है G2 फिर यानि की द्वारा मुक्रूप से ब्रद्दी हो रही है क्या हो रही है द्वारा ब्रद्दी हो रही है जिसे ध्यान लगा है centrosome human cell में पाइ जाता है plant cell में नहीं पाइ जाता है यह भी ध्यान लगा है centrosome human cells में यानि разб पाइ जाता है plant cells में मुक्रूप से नहीं पाइ जाता है अब आते हैं इसको बटाल दे ले लिए इसका सेन सोड लिए जलिए पृट के बारा दी आपके तीसरी स्टेज, कौन सी जी टू फेज, भही आज जी टू फेज क्या होती है, प्रोटीन सिंथेसिस कर दीजिए, उसमें भी हुआ था, तो इसमें भी प्रोटीन सिंथेसिस, प्रोटीन सिंथेसिस कर दीजुता है, दूसरा, क्लॉरो, क्लॉरोप्लाष्ट, प्लास्ट एंड माइटो कॉंड्रिया का रेपली केशन होता है और डबल हो जाते हैं क्या हो जाते हैं डबल देखें पिस्टिर ध्यान रखें यह जो मैं कहना चाहरा हूँ तो नगे आउनके सेल्स यू究त्र हें भूड फेजन जबल किस पार्ट में वे देइतागा जीवन में सेंड्रोसम भल अपने कहां किया एस में किया अब यह इक रूर्प्रॉप्लास्ट और माइट्रो कॉंड्रिया को डबल कहां कर रहे है जी टू फेज में, कहां डबल कर रहे हैं, जी टू फेज में मुक्रूब से आप डबल कर रहे हैं, तो सबसे पहली बात तो यह है, एक आपकी NCRT में मुक्रूब से एक फेज दी हुई है, जिस फेज को मैं यहाँ, जी नॉद, यह फेज दी वी है, जी नॉद या कुशियंस फेज कहा जाता है, क्या कहा जाता है, जी नॉद या क। कि इसका मतलब क्या होता है कि मतलब यह है जिस सेल को सुन दीजिए अभी मैं समझाता हूँ कि जिस सेल को कि डिवीजन कि नहीं करना कि है तो वह जीवन फेज से हटकर इनेक्टिव स्टेज में चली जाती है और जब डिवीजन करना होता है तो वह सेल पून है जीवन फेज में एंटर कर सेल साइकिल पूरी ले दीजिया विस्किन सौर्ट विल्कुल बहुत बढ़ी आप फोटो की तो लीजे जल्दी इस जल्दी देखें क्या होता आप और हम लोग इस पर चर्चा कर रहे सामानित है जीवन फेज है एस फेज है जीटू फेज है और किसी बुक्स में जी नौट पर चर्चा ही नहीं है तो आपकी एंसी आइटी में किल्ये लिखावा जी नौट के बारे में जिस सेल को विजन नहीं करना होता देखें यहां से यहां से बतलब यह चल लए दिवाइड होकर एश प्रकार बढ़ा फिर यह वा फिर यह हुआ आकार अब यहां से ही डिवाइड होगी तो दिवाइड होकर यानि जो बनेंगी चलिए अब एक से बन गई और एक सेल्स यह बन गई अब उन्हें भी से यह थोड़ी कि एक यी नहीं होना है तो यह सेल्स इसी जीवन स्टेज से हड़ जाती है और इन एक्टिव स्टेज में आ जाती है इन एक्टिव स्टेज में ने एक बार डिवीजन हो गया एक सेल्स इबंग गई एक सैल्स इबंग अब इन एक्टिव स्टेज में चली गई अब लेकिन कब तक डली रहे इन एक्टिव स्टेज में नहीं तो इसका इस्तित्य तो तो यदि अब पुन है उसको शेल्ट डिवाइड करना है यानि की सेल्ट डिविजन करना है तो यह सेल्ट पुन है मुकरूप से जीवन स्टेज में एंटर करती है और द्वारा से साइकल चलाती है तो इस प्रकार से मुकरूप से आपके कैसी को का जाता है कि शेंट फेज या जी नॉट फेज के नाम से जाना जाता है तो इसकी आप ले लीजिए इस ट्रिंसोर्ट देखे एक बार फुर से मैं रिवाइज करा दू बहिया सुमते चलो सेल्ट डिविजन में क्या होता है एक सेल एक सेल दो बन गई इसको सेल्ट डिविजन कह दिया आप तो ऐसे याद कर लो इसमें मुक्रूब से सेल्ट डिवाइड क्यों होती है कि जब मुक्रूब से न्यूक्लियस और साइटो प्लाइम के बीच का कनेक्शन समाप्त हो जाए एक तो यह यह प्र दूसरी स्टेज ग्यानिकों ने क्या बताई कि साइटो प्लाइम का सिंतेसिस लगातार होता जा रहा उसकी तुलना में प्लाइम मेंबरिन का सर्फेस एरिया नहीं बढ़ता जिस कारण भी सेल डिवाइड होती है तो दो कारण अब सेल साइकल किसको कहते है सीरीज ऑफ इवेंट्स डिवीजन या सेल डिवाइड सेल डिवीजन के दौरान जो सीरीज में इवेंस बता था कौन सा बताए था इंटर्षी बता दूसरा कौनसा बताए था एय्म फिया बताए था तो है मैं एशम में क्या नाइंति से क्या था मैंनों देश क्या है आप क्यों तयार हो रहे हैं नौता खाने के लिए नौता खाने के लिए तो यहां यह तैयार क्यों हो रही है इंटर फेज को प्रिपरेशन फेज भी कहा जाता तैयारी वाली वज़ता क्यों क्यों कि इसको डिवाइड होना यानि एम फेज करन होना है यह एक्च्वल डिविजन फेज कहलाती है तो यह फिर आई आपकी प्रप्रेशन फेज में जीवन फेज थी एस फेज ती जीटू तो इसके मुक्च बिंदू क्या थे जीवन में प्रोटिंस इंटैसे सोता है बोस्ट आप सेल्स आप्रिकेट इन दिस फेज सब्सक्राइब कर दो आख सेल्स आजिकांस जो सेल्स और निल्स नवह मुक्रूप से त्वाइड होता है और सेल्स नंबर में परिवर्तन नहीं होता है क्रोमोस्राम की संक्या में परिवर्तन नहीं 2N इंटो 2N ही रहता है 2N बलावा 2N ही रहता है पहरी बात तो यह आप बिलुकुल किलियर कर ली ठीक है तो यह अब आता है जी टू फेज में भी मुक्रूप से क्या होता है कि प्रोटीन सिंथेसिस होता है इस में एक चीज उद् प्रोटीन का सिंथेसिस होता है और जो माइटो कॉंड्रिया और टोरोप्लास जो सैल्स और निल्स है उनका डवल यानि उनका रेप्लीकेशन इसी फेज में मुक्रूप से होता है तो ऐसे आपको याद करना हो गया याद क्या भैद लग रहे थे तुम भी यार मतलब और फिर आया जी नौट याजी किशें मदा जिस सेल्स को यहां से डिवाइड होते चलिए आयकार बढ़ता चला जा रहा है यह से एक होकर वालोंबटी एक सेल्स तो लगाता डिवाइड हो रही एक सेल्स यह करिया बही क्या मैं डि क्या क्या दिया जी नौट या की शेंस फेस का गया लेकिन अब वो उसकी इच्छा होई कि भैया मेरे को नौता द्वारा से जाना है कभी भैये च्छे महीने बाद जाना आया तो उस दोरान मुक्रूब से हुआ है सेल फिर से तयार होने लगती यानि जीवन स्टेज में एंट अब आपना आते हैं एंट यह दिखा हुआ है आपका है एंट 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 में मुक्रूब से कितनी फिर्ष थी कि दो फिर्ष में बताऊंगा केरियो काइनेसिस और दूसरा नाम से इस पस्टूरा यदि बच्चा थोड़ा असा भी ध्यान देगा तो समझ में आ जाएगा कि यह क्या मैं कर रहा हूं केरियो काइनेसिस यानि कि इसमें नूप्लियस का डिवीजन होता है मैं बस इतना लिखना चाहूंगा नूप्लियस का डिवीजन क्रम से सिक्वेंस ली और इसमें साइटो प्राइम का डिवीजन हो गया इसमें भी मुक्रूप से जब यह डिवीजन होगा तो इसे चार स्टेज आती हैं कौन कौन सी स्टेज आती है तो यह देख लीजिए नंबर एक प्रोफेज प्रोफेज नंबर दो मेटाफेज और नंबर तीन एनाफेज और नंबर चार तीलो फेज इस प्रकार से यह चार फेजों में यह कंप्लिट होती है उसके बाद मुक्रूप से साइटो काइनेसिस फेज आती है और तो साइटो कानेसिस में मुक्रूप से क्या होता कि सपोल जैड के इस फेज में अभी आपके पास इन फेज के दोरान कि यह स्थित्य आ गई कि यह स्टिति आगे अब सेल डिवाइड होना मतलब यह साइटो प्लाइड होना है तो कैसा होता प्लांट में मुक्रूब से सेल प्लेट के द्वारा होता उसको मैं आगे जब मैं जिए प्लाइड हुआ तब बता हुआ इस प्रकार से पहले बनती है कि रेमोसाइट का जाता यह इस प्रकार से इस साइड बढ़ती है यह ऐसे यह ऐसे तो इनको क्या का जाता है फ्रेक्मोसाइट प्लांट में सेल पेट के निर्मान के दोरान होता है जब की एनीमल्स में मुक्रूब से होता हुआ है फौरों के द्वारा होता किस प्रकार से तो यह इस प्रकार से ऐसे यह थार ऑर यह इस प्रकार से मखरी एसे शोरा है बार की साइड में और इसमें अंदर की साइड में तो यह फारो के निमार के फल्चुमों और यह झांट्राम. बॉर्टी सटकें इसे क्यासित होती हैं तो इतना आपको काई परना है इस आपना है इसाटी म essentially हो गया यह प्रॉफेज है ने कि फर्स्ट फेज प्रॉफेज बिल्कुल क्रम से यह मैटाफेज यह एना फेज यह टीलो फेज और यह साइटो कांटेशिस और यहां सब्सक्क्राइब अम तो मकरूप से सहन नहीं होता है इतना मतलब करा दिया अब आप कहां तक यह बिसे ध्याना करीजिए मेरा कहना नहीं अभी पूछ डालो जो भी करना है ठीक है तो यह देख लीजिए ले लिए जी स्कीन सोर अब यहां बात कर ले अभी मैंने शुरुआत बताया था एम फिर दो टाइप का होता है एम मतला माइटोसिस एम मतला मियोसिस ठीक है तो यानि की डिशेल डिविजन दो टाइप का हो गया माइटोसिस और मियोसिस एक और मैं बाद में पढ़ाऊंगा सबसे एमाइटोसिस वो थोड़ा सा है कहीं कुछ नहीं वो बता दिया जाएगा ठीक है तो ले लीजिए इसका मियोसिस तो जो आगला पार्ट आईगा उसमें आप और हम लोग माईट्रेस पर चरचा करेंगे फिर आगला आग block दुआने हैं तो इसक्रक्राइब और दौन है। पूरी की पूरी माय्ट ओसीज में वही है सेल। की M-phase में बताई तो आप Interface पूरी की पूरी वही तयार करना है और M-phase में थोड़ा बहुत परिवतन होगा वो मैं अलग से आपको पताता चलूँगा ठीक है तो यह ध्यान में रख लीजिए